तो हर कोई ट्रेडर चाहता है कि वो प्रॉफिट बुक करे और शुरुआत में वो अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर भी लेता है, मगर एंड ऑफ द डे जाते जाते वो अपना सारा पैसा लॉस कर देता है। जी हाँ, अगर आपके साथ भी यही हो रहा है तो घबराइए नहीं, क्योंकि मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आ गया हूँ, क्योंकि मैं लाया हूँ आप लोगों के लिए स्टॉक मार्केट की एक ऐसी स्ट्रैटेजी जिसको मैंने बाइनरी ऐप पर यूज़ किया है और आप मानोगी नहीं भाई, इस स्ट्रैटेजी की एक्यूरेसी बहुत ही इंसेन है, क्योंकि इसको यूज़ करके मैंने good amount of profit book किया है और आप भी ऐसा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। जी हाँ, बस आपको करना ही है कि ये वीडियो एंड तक देखना और थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है और आप इस वीडियो के एंड में देखोगे इस स्ट्रैटेजी का असली पावर। जी हाँ, तो हमारी वीडियो चलिए इसे हम शुरू करते हैं। तो हम आ गए हैं हमारे मोबाइल स्क्रीन पर और यहाँ पे आप मेरा ट्रेडिंग व्यू देख सकते हैं और ये वही स्ट्रैटेजी है जो कि मैंने Binomo पर यूज़ किया है। तो मैं सबसे पहले आपको स्ट्रैटेजी एक्सप्लेन कर दूं कि ये स्ट्रैटेजी है क्या। जी हाँ, तो अभी मैं आपको पहले कैंडल दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रेड कलर का डाउन एरो दिख रहा होगा। तो जैसे ही मार्केट डाउन एरो दिया उसके बाद से मार्केट देख रहे हैं लगातार ऊपर गया है और फिर उसी के बाद एक अप एरो दिख रहा है तो वहाँ से मार्केट डाउन गया। उसी तरीके से मार्केट में यहाँ देखिए एक रेड एरो डाउन की तरफ गया तो मार्केट ऊपर गया है और अप की तरफ गया है तो मार्केट यहाँ पे लगातार तीन कैंडल डाउन गया है। जी हाँ, आप यहाँ पे दिख रहा होगा एक ऊपर गया तो यहाँ से तीन कैंडल डाउन गया। मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं। यहाँ पे आप देखिए कि एक एरो जो है यहाँ ऊपर ग्रीन के बना है तो उसके बाद मार्केट डाउन गया और सेम यहीं देखिए नीचे गया तो मार्केट अप गया। तो चलिए हम अपने बाइनरी ऐप पर चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हम हमारे बाइनरी ऐप पे आ गए हैं और यहाँ पे वही स्ट्रेटजी हम अप्लाई करेंगे। तो यहाँ मेरा रियल अकाउंट है फाइव लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड। जी हाँ, तो आप सबसे पहले जो हमारा स्ट्रेटजी है उसके लिए हम हमारा जो है ना टाइम फ्रेम सेलेक्ट करना होगा। जी हाँ, तो सबसे पहले मैं वो स्ट्रैटेजी बता दूं कि वो स्ट्रैटेजी हमारा वर्क कैसे करता है और उस स्ट्रैटेजी के लिए हमें क्या क्या चीज़ चाहिए, तब जाके वो हमारा स्ट्रैटेजी वर्क होगा और हमारा ये स्ट्रैटेजी कैसे वर्क करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जाएंगे हमारा नया इंडिकेटर जो कि Binomo में आया ए डी एक्स, इसका एम ए पीरियड कर लेंगे सिक्सटीन और स्मूथ पीरियड कर लेंगे सिक्सटीन। इसका बाकी कुछ चेंज नहीं करेंगे, सो हिस्टोग्राम ऑन करके अप्लाई कर देंगे। यहाँ पे आपको स्क्रीन में नीचे दिख रहा होगा ए डी एक्स। जी हाँ, मैं बता दूं ए डी एक्स किस तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे आप देखिए रेड लाइन को क्रॉस करके ग्रीन लाइन यहाँ पे डाउन की तरफ गया और वहीं से देखिए आप यहाँ मार्केट एकदम डाउन की तरफ लगातार आ रहा और ग्रीन लाइन रेड लाइन के नीचे बनता चला जा रहा। और सेम वही देखिए यहाँ पे रेड लाइन को क्रॉस करके ग्रीन लाइन ऊपर की तरफ गया और यहाँ पे लगातार छः कैंडल ऊपर की तरफ बन गया है। जी हाँ, इसका मतलब है कि हमारा जो कैंडल जो लाइन ऊपर की तरफ रहेगा मार्केट उस तरफ में फ्लो करेगा। अगर रेड लाइन ऊपर की तरफ रहेगा येलो लाइन को क्रॉस करके तो हमारा मार्केट ऊपर की तरफ रहेगा और अगर ग्रीन लाइन रेड लाइन को क्रॉस करके रहेगा तो ऊपर की तरफ और रेड लाइन रहेगा तो डाउन की तरफ। जी हाँ, तो ये हमारी नाइन्टी परसेंट की एक्यूरेसी देता है। इसमें दस परसेंट का हमारा ले लेंगे फ्रैक्टल्स। फ्रैक्टल्स का पीरियड पहला रखेंगे इक्कीस पे, क्योंकि इक्कीस होता है लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म में ट्रेड कर रहे हैं पाँच मिनट दस मिनट उसके लिए।
यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए एक फ्रैक्टल्स बना अप की तरफ, वहाँ से मार्केट डाउन गया और यहाँ पे देखिए एक फ्रैक्टल्स बना डाउन के लिए, उसके बाद मार्केट लगातार 10-15 कैंडल तक अप गया। मतलब ये क्या है ना कि आप एक ट्रेड ले लें 10 मिनट का बड़ा अमाउंट में और छोड़ दे तो 10 मिनट के बाद आपका विन होगा ही, लेकिन बाइनरी में भाई लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग कोई नहीं करता है। इसीलिए मैं आपको बता देता हूँ कि इस फ्रैक्टल्स को मैं छोटे टर्म में कैसे यूज़ करूँगा। क्योंकि ये जो आप फ्रैक्टल्स देख रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए एक डाउन की तरफ फ्रैक्टल्स दिया, उसके बाद से लगातार कैंडल ऊपर गया, लगभग पाँच छः कैंडल ऊपर गया, मतलब पाँच मिनट का ट्रेड लीजिए तो आपका डायरेक्ट विन हो जाएगा। लेकिन बाइनरी में इतना लंबा कोई ट्रेड लेता है नहीं, तो हम छोटा करेंगे इस फ्रैक्टल्स को। तो यहाँ पे हम फ्रैक्टल्स में जाएंगे और पीरियड इसका तीन कर लेंगे। जी हाँ, इसका कलर हमने येलो कर दिया और इसे हमने कर दिया है अप्लाई। तो देखिए हमारा बड़ा वाला जो कैंडल ये फ्रैक्टल्स था उसको इंगल्फ कर लिया है और यहाँ पे हमारा येलो डॉट आ गया। मैं बताता हूँ ये छोटा फ्रैक्टल्स कैसे वर्क करता है, क्योंकि हम binary trading कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट नहीं। स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म होल्ड करते हैं और बाइनरी में शॉर्ट टर्म होल्ड करते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म अगर होल्ड कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें इंडिकेशन क्विक चाहिए होगा। जी हाँ, तो सबसे पहले हमने अमाउंट सेलेक्ट कर लिया पाँच लाख अट्ठाईस के हिसाब से पूरा मनी मैनेजमेंट के साथ पच्चीस हज़ार रुपये। और यहाँ पे आप देखिए कि हमारा मार्केट जो देखिए यहाँ पे रेड लाइन जो है नीचे की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है और ग्रीन लाइन ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है और हमारा फ्रैक्टल्स जो देखिए यहाँ पे डाउन की तरफ शो किया है, इसका मतलब है कि हमारा मार्केट जो है वो अभी अप की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। और मैंने यहाँ पे लगातार अगले मिनट के लिए मतलब पचास हज़ार रुपये का ट्रेड ले लिया। जी हाँ, एज़ पर दिस स्ट्रैटेजी मैंने ले लिया जो कि मैंने स्टॉक मार्केट में यूज़ किया था और वही स्ट्रैटेजी मैंने यहाँ पर यूज़ किया और यहाँ पे फ्रैक्टल्स की मदद से। और यहाँ पे देखिए A D X, A D X भी अब पूरा येलो लाइन के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और रेड लाइन नीचे आने की कोशिश कर रहा है। मतलब अभी जो मार्केट में जो है ना बुलिश हावी होने की कोशिश कर रहा है और फ्रैक्टल्स भी हमारा यही बोल दिया, इसीलिए मैंने अगले कैंडल पर ट्रेड लिया, मतलब एक कैंडल पहले प्रेडिक्ट कर दिया कि हमारा मार्केट कहाँ जाएगा। जी हाँ, और आप देखिए यहाँ से मार्केट जो हमारा ऊपर की तरफ जाएगा, भले यहाँ पे भी फ्रैक्टल्स बना है लेकिन ये फ्रैक्टल्स हटने का चांस है, क्योंकि हमारा देखिए यहाँ पे जो ए डी एक्स देख रहे हैं ग्रीन लाइन एकदम रेड लाइन को टच कर दिया, अब ऊपर जाने की पूरी कोशिश में है और यहाँ से 99.9% चांस है कि मार्केट ऊपर जाएगा। और जैसा कि मैं कह रहा हूँ यहाँ से देखिए मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। लेकिन हाँ, एक और बात मैं आप लोगों को बताता चलूँ, जी हाँ, अगर आप लोगों का लॉस हो रखा और आप लोग प्रॉफिट नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोगों के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। जी हाँ, क्योंकि मैं लेके आया हूँ अपना एक Telegram चैनल जिसमें मैं डेली 9 से 10 हाई एक्यूरेसी वाले सिग्नल प्रोवाइड करता हूँ, जिसको यूज़ करके आप डेली का अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। जी हाँ, मैं इसे खुद पर्सनल एनालाइज करके देता हूँ, जिसको यूज़ करके आप जो अपना लॉस रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पे आप कुछ फीडबैक देख सकते हैं जिससे हमारे मेंबर्स अपना लॉस रिकवर कर रहे हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। जी हाँ, तो आप भी जल्दी जाइए और ज्वाइन कीजिए। तो वापस आ गए हम हमारे मोबाइल स्क्रीन पर और जैसा कि मैंने एनालाइज कर रखा था कि मार्केट हमारा ऊपर की तरफ जाएगा और मार्केट देखिए कितना ही ऊपर की तरफ गया है, मतलब इस स्ट्रेटजी के हिसाब से। और ए डी एक्स देखिए यहाँ पे येलो लाइन को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला गया है और रेड लाइन नीचे की तरफ चला गया। मतलब मैंने जो एनालाइज किया था और हमारी स्ट्रेटजी जो कह रही थी वो सही थी और यहाँ पे हम विन करने वाले। तो बस थ्री Two one and boom, यहाँ पे देख लीजिए हमने कर लिया है प्रॉफिट। जी हाँ, 91,500 का। जी हाँ, मतलब धमाकेदार प्रॉफिट हो गया है हमारा यहाँ पे as per my analysis and as per this strategy. अब देख रहे हैं तो मैं सोच रहा हूँ आप लोगों को इसका एसेट चेंज करके दिखाऊं कि यहाँ पे मैं किस तरीके से इस स्ट्रैटेजी के मदद से अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करता हूँ और इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करके आप लोग भी कैसे अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और आप लोगों का जो लॉस हो रखा है उस लॉस को रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ में हमने एसेट चेंज कर लिया, जी हाँ, और यहाँ पे हमने एसेट चेंज किया तो अब यहाँ पे भी आप देखिए कि एडीएक्स ये कह रहा है ना कि मतलब येलो लाइन को क्रॉस करके दोनों ही लाइन ऊपर है, लेकिन ग्रीन लाइन उससे ज़्यादा ऊपर है, ठीक है, लेकिन वो दोनों यहाँ पे एक पीक पे टच करने की कोशिश कर रहा है। मतलब यहाँ पे मार्केट जो हमारा वो कुछ कह नहीं सकते जब तक कि हमारा फ्रैक्टल्स इंडिकेट नहीं कर दे। हम यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी के एक्यूरेसी पे हैं, तो अगर हमारा फ्रैक्टल जिस बेसिस पे कह देगा, चाहे वो फ्रैक्टल्स डाउन के लिए कह दे या अप के लिए, तो अगर फ्रैक्टल जैसा कहेगा हम वैसे उस बेसिस पे ट्रेड लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रैक्टल्स डाउन की तरफ एरो किया, मतलब मार्केट हमारा जो है वो अप की तरफ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए एज पर माई एनालिसिस यहाँ पे एक पचास हज़ार का ट्रेड ले लिया। हालांकि मैंने ट्रेड नीचे प्लेस किया था, लेकिन मार्केट में हम थोड़ा सा लेट हो गया, फ्लक्चुएशन की वजह से मार्केट में थोड़ा सा ऊपर प्लेस हुआ है। तो अगर मार्केट छोटा कैंडल बनाएगा, क्योंकि पिछला कैंडल डोजी है, इसका मतलब मार्केट जो अभी पकड़ने वाला है तो छोटा कैंडल बनाएगा तो हमारा लॉस हो सकता था। जी हाँ, मैं इसी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि अभी पिछला जो डोजी बनाया है ना तो सेम ऐसा बनाने की कोशिश करेगा। तो अगर ग्रीन में भी क्लोज करेगा ना तो हमारे परफेक्ट एंट्री ना होने के कारण हो सकता है कि हमारा ट्रेड जो है वो लॉस हो जाए। लेकिन घबराने की बात है नहीं भाई, आपका भाई है ना, मैं बताऊंगा आप लोगों को वन स्टेप यूज़ करना। जी हाँ, वन स्टेप कैसे यूज़ करते हैं अगर ये ट्रेड लॉस होता है तो। जी हाँ, लेकिन हमें नहीं लग रहा कि ये लॉस होने वाला है, कि अगर कैंडल थोड़ा सा भी और फ्लक्चुएशन देगा तो यहाँ पे हम विन कर जाएंगे। अगर लॉस होता है तो हम यहाँ पे वन एक्स यूज़ करेंगे, यानी कि हम अपना अमाउंट इंक्रीज़ कर लेंगे और उसके बाद ट्रेड लेंगे। जी हाँ, तो हमने पच्चीस हज़ार का लॉस किया तो हम यहाँ पे पचास हज़ार का ट्रेड लेंगे। तो हम सबसे पहले अपना अमाउंट सेलेक्ट कर लेते हैं, पच्चीस हज़ार ही रहने देंगे क्योंकि पच्चीस हज़ार का हम दो ट्रेड भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पच्चीस हज़ार का एक ट्रेड प्लेस कर लिया। मार्केट थोड़ा और नीचे जाएगा तो हम यहाँ पे एक और ट्रेड प्लेस कर देंगे, ताकि जो हमारा जो लॉस हुआ है पच्चीस हज़ार का वो तो रिकवर हो ही जाए, उसके साथ साथ हमारा प्रॉफिट भी हो जाए। तो बस हमें वेट करना है कि मार्केट थोड़ा सा और हमें मूवमेंट दे और हम अगले मिनट के कैंडल के लिए ट्रेड लिए। तो मार्केट यहाँ मूवमेंट दिया, हमने एक और पच्चीस हज़ार का ट्रेड ले लिया। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि मतलब मानिएगा नहीं भाई साहब, मैं ये एक्यूरेसी की ना इतनी स्ट्रैटेजी की इतनी अच्छी एक्यूरेसी है ना कि मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया हूँ आप लोगों को ये वीडियो दिखा के, मतलब बना के आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मतलब इस स्ट्रैटेजी की इतनी एक्यूरेसी है ना कि मतलब आप देखो और इसको एक बार सीख लोगे ना तो भाई साहब लोग सिर्फ प्रॉफिट करने लग जाओगे। लॉस का तो भाई मतलब भूल ही जाओ कि लॉस भी कुछ होता है। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ क्योंकि मैंने इसको यूज़ किया है, मैंने इसमें बीस ट्रेड लिए और अट्ठारह ट्रेड विन हुए भाई साहब, अट्ठारह ट्रेड, और दो ट्रेड भी लॉस इस वजह से हुए हैं क्योंकि मैंने जो है ना या तो परफेक्ट प्लेसिंग नहीं कर पाया या फिर लेट एंट्री ले पाया। जी हाँ, तो अगर इस दोनों को आप मैनेज कर लेंगे और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट कर लेंगे तो मैं कह सकता हूं कि आप लोग भी अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकेंगे। जी हाँ, और इस स्ट्रैटेजी की एक्यूरेसी का फ़ायदा जो है ना आप लोग उठा सकेंगे। और देखिए मैंने जैसा एनालाइज किया था और जैसा कि हमारा फ्रैक्टल्स कह रहा था और जैसा कि हमारा एडीएक्स कह रहा था मार्केट ऊपर जाएगा, मैंने ट्रेड ले लिया और मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा ही जाएगा। और अगर नहीं भी जाएगा तो छोटा सा डोजी बनाएगा, क्योंकि मैं पिछले कैंडल से देख रहा हूँ क्योंकि कैंडल में वॉल्यूम ज़्यादा है नहीं, तो मार्केट हर बार छोटा छोटा कैंडल बना रहा है तो वॉल्यूम है नहीं। अगर रेड भी बनाएगा तो छोटा बनाएगा और हमारा परफेक्ट प्लेसिंग यानी कि हमने बहुत डाउन में प्लेस किया तो हमारा विनिंग चांस बहुत ही अच्छा और हम यहाँ पे विन करेंगे। बस हमें पेशेंस रखना और इस स्ट्रैटेजी पे भरोसा रखना है, क्योंकि हमें पता है कि ये स्ट्रैटेजी हमारा विन कराएगा ही कराएगा। और अगर ये वाला ट्रेड अगर लॉस होगा तो कोई बात नहीं, हम एक और वन स्टेप ले लेंगे, लेकिन हमें ऐसा नहीं लगता कि ये लॉस होने वाला है। तो बस three two one and boom, दिख रहा होगा आपको हमने फिर से प्रॉफिट कर लिया है। जी हाँ, मतलब लगभग हमने अभी यहाँ पे दो ट्रेड में ही एक लाख का प्रॉफिट कर लिया है। जी हाँ, पाँच लाख अमाउंट था और हमारा छः लाख सात हज़ार रुपये हो गया, मतलब लगभग एक लाख रुपए का हमने प्रॉफिट कर लिया। तो चलिए हम फिर से एसेट चेंज करते हैं। तो हमने यहाँ पे फिर से एसेट चेंज कर लिया और यहाँ पे देखिए फ्रैक्टल्स कितना ऊपर इंडिकेट किया, वहाँ से अभी तक फ्रैक्टल्स कोई इंडिकेशन नहीं दे रहा है। तो जब तक फ्रैक्टल्स हमें कोई इंडिकेशन नहीं देगा हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। लेकिन हालांकि हमारे हिसाब से इतना रेड गया है तो एक तो रिवर्सल लेना चाहिए। तो अगर फ्रैक्टल्स इंडिकेट दे देता है तो बहुत ही अच्छा, नहीं तो हम यहाँ पे अगला ट्रेड एक आपके लिए लेंगे ऊपर के लिए, क्योंकि यहाँ पे इतना बड़ा कैंडल इतना सारा रेड दिया तो एक रिवर्सल तो बनता है यहाँ पे भाई साहब। जी हाँ, रिवर्सल बनने का चांस है। तो यहाँ पे हम एक ट्रेड तो ऊपर की तरफ लेंगे ही लेंगे। बस ये वाला कैंडल खत्म होने दीजिए और ये वाला कैंडल जिस हिसाब से बना रहा है और नीचे की तरफ शैडो छोड़ रहा है तो अगला कैंडल का एक्यूरेसी बढ़ जाता है कि मार्केट अप की तरफ जाएगा ही जाएगा। अगर फ्रैक्टल्स बन गया तो भाई साहब मज़ा ही आ जाएगा। तो बस हमें वेट करना है ये कैंडल के खत्म होने का, और जैसे ही खत्म होगा हम यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस कर देंगे। और कैंडल खत्म हो गया, फ्रैक्टल्स बन गया और हमने एक ट्रेड ले लिया है और दो ट्रेड ले लिया। लगभग मैंने पचास हज़ार रुपये का यहाँ पे ट्रेड ले लिया as per this strategy. Oh no, यहाँ पे देखिए फ्रैक्टल्स कंफर्म नहीं हुआ था और हमने यही जल्दबाजी कर दी। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि फ्रैक्टल्स यहाँ पर से हट गया है। जी हाँ, मतलब इसका हो गया कि अब ये डाउन जाने वाला और ये वाला जो हमारा ट्रेड है वो लॉस होने वाला है। लेकिन कोई बात नहीं भाई साहब, हम यहाँ पे वन स्टेप यूज़ करेंगे। इसके बाद तो भाई इतना कैंडल रेड बना, इसके बाद तो रिवर्सल पक्का। और यहाँ पे वन स्टेप में मतलब पचास हज़ार का एक लाख नहीं, हम डेढ़ लाख यूज़ करेंगे ताकि हमारा प्रॉफिट डबल ट्रिपल हो जाए। जी हाँ, क्योंकि अब यहाँ पर से जो श्योरिटी है ना भाई साहब बहुत ही तगड़ी होने वाली है और यहाँ पर से तो हम विन करने ही वाले, क्योंकि इतना ज़्यादा रेड कैंडल के बाद ना एक रिवर्सल कैंडल बनता ही है। आप खुद जब अगर मार्केट में बैठे होंगे तो आप भी देखोगे लगातार इतना रेड बना तो उसके बाद एक रिवर्सल कैंडल लेना तो बनता है। तो यहाँ पे जो हम वन स्टेप यूज़ करने वाले हैं ना भाई साहब, आप देखना आपको मज़ा ही आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने लगभग लगातार ट्रेड लिया और मैंने one lakh seventy five thousand का ट्रेड ले लिया है।
जी हाँ, मतलब मैंने अपना लगभग 35% कैपिटल एक ट्रेड में यूज़ कर दिया है। मतलब आप समझ सकते हैं कि मैंने कितना बड़ा रिस्क ले लिया है। इस स्ट्रैटेजी पे मुझे कितना भरोसा है कि मैंने इतना बड़ा रिस्क ले लिया। और अब मैं बता रहा हूँ ना, ये जो मैंने रिस्क लिया ना, ये वर्थ इट होने वाला है, क्योंकि मुझे पता है यहाँ से मार्केट जाएगा ही जाएगा भाई साहब। क्योंकि इतना रेड बनाने के ना भाई, रेड बनाने के बाद ना भाई रिवर्सल लेना तो बनता है यहाँ पे बॉस। यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल तो बनता है, नहीं तो मार्केट इतना ज़्यादा ट्रेंडी भी नहीं रहता है कि 10-12 कैंडल आपको रेड रेड दे दे, एक भी बीच में ग्रीन ना दे। एक दो ग्रीन तो बनता है। उतार चढ़ाव मार्केट का नियम है और उतार चढ़ाव होगा। यहाँ पे आप देखिए लगभग 9 कैंडल रेड दे दिया तो एक दसवां कैंडल तो बनेगा ही भाई। तो मैंने उसी बेसिस पे और हमारा स्ट्रैटेजी के मुताबिक मैंने एक ट्रेड ले लिया है। और आप बस देखते रहिए, कुछ ही सेकंड बचा है और हमारा बच गया यहाँ पे three two one and boom, last second देखिए फ्रैक्टल्स बना, लास्ट सेकंड मार्केट गया ऊपर, लास्ट सेकंड और लास्ट सेकंड में हमने कर लिया six lakh ninety seven thousand का प्रॉफिट। मतलब हमने कर लिया इस स्ट्रैटेजी की मदद से live one lakh ninety seven thousand का प्रॉफिट। आई होप आप लोगों को स्ट्रैटेजी समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।